नमस्कार दोस्तों, मैं हूं आपका दोस्त वीरेंद्र पांडे और मैं आप सभी का अपने YouTube channel Codeviser में एक बार फिर से स्वागत करता हूं। दोस्तों, बात की जाए मेरी ट्रेडिंग स्टाइल की, मेरे पर्सनल ट्रेडिंग स्टाइल की, तो मैं एक रिवर्सल ट्रेडर हूं। जहां दुनिया बाई देखती है मैं वहां सेल देखता हूं, और जहां दुनिया सेल देखती है मैं वहां बाई देखता हूं। आपको बड़ा अजीब लगेगा, लेकिन अगर आप पुराने सब्सक्राइबर हैं और मुझे टेलीग्राम पे फॉलो करते हैं तो आपको बिल्कुल कॉन्सेप्ट क्लियर होगा आखिर मैं ऐसा क्यों करता हूँ। लास्ट वीडियो मैंने अपलोड किया था रिवर्सल ट्रेडिंग के बारे में, आपको कॉन्सेप्ट एक्सप्लेन करने की कोशिश की थी कि आखिर ऐसा क्यों। तो वो वीडियो अगर आपने अभी तक नहीं देखा है तो आई बटन में लिंक है, वो वीडियो आप देख सकते हैं। रिवर्सल ट्रेडिंग में बहुत कुछ है ऐसा जिसे एक्सप्लेन किया जाना है, ठीक है। और ये लास्ट वीडियो में मैंने आपको बताया भी था कि एक सिंगल वीडियो में कवर नहीं होने वाला, यहाँ पर हमको मल्टीपल वीडियो बनाएंगे। आज के दिन मैं इसका सेकंड वीडियो बना रहा हूँ। What is the meaning of reversal trading. सबसे पहला चीज़ है कि लो रिस्क हाई रिवार्ड। लेकिन एक बार आप फिर से समझें, लो रिस्क और हाई रिवार्ड का मतलब ये होता है कि जब भी हम रिवर्सल ट्रेडिंग प्लान करते हैं तो हमारे स्टॉप लॉसेज छोटे होते हैं और हमारे टारगेट्स बड़े हो जाते हैं। यानी 10 पॉइंट का स्टॉप लॉस लेकर हम 40, 50, 100 पॉइंट भी टारगेट कर सकते हैं। ये इसका सबसे बड़ा एज है, ठीक है। नंबर ऑफ ट्रेड्स गलत हो सकती है मेरी, मैं मानता हूँ, ठीक है, 50% का ही सक्सेस रेशियो रहेगा, लेकिन अगर आरआर के हिसाब से देखेंगे तो हमारे अकाउंट के ग्रीन होने की प्रोबेबिलिटी सबसे ज़्यादा है। सेकंड चीज़ क्या है कि Intraday में बेस्ट स्ट्रेटजी है, ठीक है। आप इसे इंडेक्स में प्लान करें, ठीक है, आपको बहुत अच्छे रिजल्ट देखने को मिलेंगे। अगर आप इसको स्टॉक्स में करना चाहते हैं तो मैं कहूँगा कि स्विंग्स प्लान करिएगा। ये स्ट्रेटजी स्विंग ट्रेडिंग में भी काम करेगी, इंडेक्स में नहीं स्टॉक्स में, वहाँ पर भी आपको अच्छे रिजल्ट्स देखने को मिलेंगे। अच्छा, मैंने कहा कि इंडेक्स में ये बेस्ट काम करता है, ऐसा क्यों कहा मैंने? मैं थोड़ा सा एक्सप्लेन करना चाहूँगा। कल का ट्रेडिंग सेशन याद कर लीजिए, एक ब्रेकआउट हुआ, उसके बाद प्राइस पूरा रिवर्स। यहीं पर रिवर्सल ट्रेडिंग सबसे ज़्यादा काम आती है। जहाँ पर दुनिया का नज़रिया सेल का होता है, वहाँ पर आपका नज़रिया बाय का आता है और फेक ब्रेकआउट्स को आप अच्छे से आइडेंटिफाई कर सकते हैं, जहाँ पर 10 टू 20 पॉइंट का स्टॉप लॉस लेके 80 टू 100 पॉइंट्स का प्रॉफिट टारगेट करते हैं। कॉन्सेप्ट को अगर आप अच्छे से नहीं करेंगे, समझेंगे, अलाइन नहीं करेंगे तो आपको हमेशा कंफ्यूजन रहेगी। इसी वजह से मैं इसके सीरीज बना रहा हूँ, स्टेप टू स्टेप आपको समझाने की मेरी यहाँ पर कोशिश है। तो आपका मैं ज़्यादा समय नहीं लूँगा, स्क्रीन पे चलेंगे और वहाँ पे समझेंगे कि आखिर आज के सेशन में रिवर्सल ट्रेडिंग का कौन सा कॉन्सेप्ट आपको एक्सप्लेन करने वाला हूँ। लेकिन फिर से आपके सपोर्ट की बहुत रिक्वायरमेंट रहेगी इस वीडियो में, खासकर जब भी बात होती है एजुकेशनल वीडियो की तो वहाँ पर मनी मैटर नहीं करता है, वहाँ पर आपका प्यार मैटर करता है। अगर आपको वीडियो अच्छा लगे तो इसको शेयर करिएगा, अगर आप नए हैं तो सब्सक्राइब करिएगा। जितना ये शेयर होगा, ठीक है, उतना मोटिवेशन मिलेगा और ये सीरीज़ कंटिन्यू रहेगी। तो चलिए स्क्रीन पे चलते हैं, वहीं पे बात करेंगे।
दोस्तों स्क्रीन पे ध्यान दीजिएगा, हम बात कर रहे थे स्ट्रैटेजी की, किस इंडिकेटर पे बेस है स्ट्रैटेजी? तो साहब किसी इंडिकेटर पे बेस नहीं है, ये प्राइस एक्शन पे बेस है। अगर आपको लगता है कि आप किसी इंडिकेटर से रिवर्सल्स स्ट्रैटेजी को आइडेंटिफाई कर लेंगे तो सॉरी, आप गलत हैं। यहाँ पर प्राइस एक्शन की मास्टरी चाहिए ही चाहिए। मैं बहुत सिंपल लैंग्वेज में एक्सप्लेन करूंगा, आपको बिल्कुल समझ में आ जाएगा कि एक्चुअली मैं क्या कहना चाहता हूं। लेकिन सबसे पहले अपने दिमाग से ये निकाल दीजिए कि यहाँ पर कोई इंडिकेटर एक्सप्लेन होने वाला ना। यहाँ पर जिस स्ट्रैटेजी के बारे में मैं बात कर रहा हूँ वो pure and pure price action पर बेस है। सबसे पहले कॉन्सेप्ट समझते हैं कि प्राइस एक्शन का कॉन्सेप्ट क्या है, बुलिश मार्केट का कॉन्सेप्ट क्या है, बेरिश मार्केट का कॉन्सेप्ट क्या है, क्योंकि जब तक आपके दिमाग में बेसिक क्लियर नहीं होगा आपको कई चीज़ें समझ में नहीं आएंगी। तो स्क्रीन पे नज़र रखिएगा, यहाँ पर हम बात करेंगे सबसे पहले बुलिश मार्केट की। एक हाई लगता है, छोटा सा प्रॉफिट बुकिंग आता है, एक लो लगता है, फिर से जो लोग फर्स्ट रन में मिस कर जाते हैं वो वापस एंट्री करते हैं और फिर से एक यहाँ पर नया हाई है। इसी तरीके से ये कॉन्सेप्ट कंटिन्यू रहता है और मार्केट हायर हाइज लगाते हुए कंटिन्यू ऊपर जा रही है। आपको क्लियर आइडिया है कि this is the bull market. लेकिन क्या ऐसा बाजार में होता है? क्या बाजार में आपको कुछ इस तरह का ट्रेंड नहीं देखने को मिलता? एक हाई लगेगा, फिर से एक लो लगेगा, फिर एक हाई लगेगा, फिर से एक लो लगेगा, फिर प्राइस ऊपर की तरफ जाएगा, फिर से नीचे आएगा, फिर ऊपर की तरफ जाएगा, फिर से नीचे आएगा और फिर से ऊपर की तरफ जाएगा। इट्स आल्सो बुल मार्केट ना, प्राइस आखिर में तो ऊपर ही जा रहा है। दोनों में डिफरेंस क्या है? दोनों में डिफरेंस ये है कि ये एक क्लियर ट्रेंड है और ये एक डर्टी ट्रेंड है। क्या डर्टी ट्रेंड को ट्रेड किया जा सकता है? बिल्कुल किया जा सकता है। आप सबसे पहले समझें कि आप सबसे ज़्यादा सफ़र कहाँ करते हैं। आप सफ़र करते हैं यहाँ पर, आप सफ़र करते हैं यहाँ पर, आप सफ़र करते हैं यहाँ पर। मैं बिगिनर ट्रेडर की बात करता हूँ और जो प्रो ट्रेडर्स होते हैं वो यहाँ पर भी सफ़र करते हैं, यहाँ पर भी सफ़र करते हैं। जो प्रोफेशनल ट्रेडर्स होते हैं वो इन सब को ट्रेड कर सकते हैं। आपको यहीं पर समझना पड़ेगा कि ट्रेंड किस तरीके से मूव करता है, आखिर कहाँ पर एग्रेसिव होना है और कहाँ पर हमें डिफेंसिव होना है, और बुलिश मार्केट का कॉन्सेप्ट क्या है। लोग किस तरीके से लेते हैं मालूम है? लोग लगेंगे this is the support price, अगर ऊपर गया है तो ये सपोर्ट एरिया, अरे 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 सपोर्ट ब्रेक हो गया।
बिल्कुल गलत है ये, बिल्कुल दिमाग से निकाल दीजिए। मैं मानता हूं कि प्राइस जब भी किसी स्विंग हाई को ब्रेक करता है तो वो एक सपोर्ट का काम करता है, लेकिन वो एक ट्रेंड रिवर्सल नहीं है, वो एक ट्रेंड को डिसकंटिन्यू नहीं करता है। अगर ट्रेंड को डिसकंटिन्यू होना है तो लो का ब्रेक होना सबसे ज़्यादा ज़रूरी है। जब तक कोई लो नहीं ब्रेक होगा किसी भी ट्रेंड का, चाहे आप बुलिश ट्रेंड की बात करें चाहे बेरिश ट्रेंड की बात करें, आपका ट्रेंड कंटिन्यू रहेगा। ये चीज़ समझ लीजिए। बुलिश मार्केट का स्ट्रक्चर मैंने आपको समझाने की कोशिश की। अब इसी का वाइस वर्सा बात कर लेते हैं बेरिश मार्केट का। कंटिन्यू लोअर लोज लग रहे हैं, ये एक बेरिश मार्केट है, लेकिन सेम चीज़ यहाँ पर भी तो है, कंटिन्यू लोअर लोज ही लग रहे हैं। अगर आप ध्यान देंगे तो किसी जगह पर भी कोई हाई ब्रेक हुआ ही नहीं। जब भी प्राइस हाई के पास आया है वहां से एक फॉल आ गया। तो इस जगह पर किसी भी लो को एज अ रेजिस्टेंस नहीं काउंट करना है। बुलिश मार्केट में अगर प्राइस किसी स्विंग हाई के ऊपर ट्रेड कर रहा है और वापस टेस्ट करने आ रहा है उस स्विंग हाई को, तो this is not a valid support. आपका स्विंग लो ही वैलिड सपोर्ट रहेगा अगर आप ट्रेंड की बात करेंगे। और उसी तरीके से अगर बाजार नीचे आ रही है तो कोई स्विंग लो ब्रेक हो जाए, जैसे कि यहाँ पर भी हुआ, तो इसका कोई इम्पोर्टेंट नहीं है। इम्पोर्टेंट है आपका डाउन साइड में स्विंग हाई। इतना समझ में बहुत इजी है ना, कोई दिक्कत नहीं है। Double top and double bottom कितने लोग को आता है? बहुत सारे वीडियो भी देखे होंगे, पढ़ा भी होगा कि डबल टॉप क्या होता है, डबल बॉटम, लेकिन क्या ट्रेड कर पाते हैं इसको? आपको मालूम होने से कुछ नहीं होता सर, किताबों में ज्ञान बहुत है, ठीक है, दुनिया का ज्ञान पड़ा हुआ है, बहुत ज़्यादा प्रवचन से हैं, एक से एक राइटर ने बुक्स लिखी हैं, चाहे ट्रेडिंग की हो गई, चाहे फिलोसफी की हो गई, चाहे एजुकेशन की, चाहे डॉक्टरी की, चाहे किसी भी चीज़ की, लेकिन कितने लोग इम्प्लीमेंट कर पाते हैं? ऐसा क्यों होता है? किताब से आपको बेसिक नॉलेज मिलता है, आपको एक्सपीरियंस से उसको प्यूरिफाई करना पड़ता है, और यही पर मैं आपको इस trading strategy के बारे में एक्सप्लेन करूंगा कि मैं किस तरीके से डबल टॉप और डबल बॉटम को देखता हूं। सबसे पहले ये समझते हैं कि डबल टॉप और डबल बॉटम क्या है। ये मैं मान के चलता हूं कि इस सेशन को जितने लोग देख रहे हैं उनमें से कुछ लोगों को बिल्कुल नहीं आता है, कुछ भी मालूम नहीं है कि किस तरीके से डबल टॉप और डबल बॉटम फॉर्म होते हैं। सबसे पहले आप ट्रेंड की बात करेंगे, हाई लो, एक नया हाई लो और एक नया हाई, फिर से एक लो और फिर एक हाई लगता है, लेकिन वो प्रीवियस स्विंग को ब्रेक नहीं करता है और प्राइस यहाँ से आपका रिजेक्ट हो जाता है। इसी जगह को हम कहते हैं डबल टॉप बहुत ही सिंपल है, यानी वो प्लेस जहां से हाइज लगना बंद हो जाए और प्राइस वहां से घूम जाए, उसी को हम डबल टॉप कहते हैं। और ये वीडियो Intraday पे बेस है, तो यहाँ पर Intraday में आपको बहुत से डबल टॉप और डबल बॉटम देखने को मिलते हैं। वहाँ से रिवर्सल्स हमको कैसे आइडेंटिफाई करने हैं, यही हमें यहाँ पर सीखना है। क्लियर हो गया डबल टॉप क्या है। अब इसी को मैं अगर स्केल कर देता हूँ तो डाउन ट्रेंड का हमें व्यू मिल जाता है। लो एक high, lower lows, lower high, lower lows, lower high, और यहाँ पर लोअर लोस लगना बंद हो गया, इक्वल लो लगा जिसने डबल बॉटम को क्रिएट किया, समझ रहे ना, और यहाँ से प्राइस रिवर्स हो गया। ठीक है, ये कॉन्सेप्ट Intraday में एक जादू की झप्पी है। ये मेरा सबसे फेवरेट सेटअप है, जहाँ से लोज लगना बंद हो जाता है वहीं से मेरा रिवर्सल्स के लिए पूरा का पूरा दिमाग रिवर्सल्स पर फोकस हो जाता है। पहले आपको ये समझाना था कि बेसिक प्राइस एक्शन किस तरीके से मूव करता है, और फिर आपको ये समझाना था कि डबल टॉप और डबल बॉटम क्या है, और जब ये क्लियर हो जाता है तो स्ट्रेटजी भी बहुत ईजी हो जाती है। मैं एक बार फिर से आपको रिवाइंड करूंगा। मैंने यहाँ पर आपको क्या बताया था, डाउन ट्रेंड में प्राइस इस तरीके से जा रहा है, ये लो लगता है, फिर से यहाँ पर एक लो लगता है और फिर से यहाँ से प्राइस नीचे आता है, यानी kind of a dirty trend, जहाँ से प्राइस की जो मोमेंटम होती है वो स्मूथ नहीं है, बस इतना ही है, स्मूथ नहीं है, और वहाँ से प्राइस करेक्ट हो जाता है। अब इस जगह पर ध्यान दीजिएगा, जब लो लगा, हाई लगा और नया लो लगा, उसके बाद ये हाई लगा, लेकिन ये प्रीवियस लो टेस्ट नहीं हुआ, हाई टेस्ट हुआ और यहाँ से प्राइस फॉल हो गया। This is the best reversal trade setup पहला, ठीक है। और इसी का अगर मैं वाइस वर्सा कर देता हूँ तो this is the best place double bottom to play the reversal. अब इसको चार्ट पे भी समझेंगे। यहाँ तक क्लियर है? ठीक है। मैं वीडियो को अननेसेसरी बड़ा नहीं करना चाहता, लेकिन वीडियो अननेसेसरी मेरे बड़े हो जाते हैं क्योंकि मैं हमेशा कोशिश करता हूँ कि आपको बेसिक से समझाया जाए। अब ज़रा ध्यान दीजिएगा, सबसे पहले हम यहाँ पर आवली चार्ट की बात करेंगे। क्या है ये? एक ट्रेंड रिवर्सल। मैंने आपसे क्या कहा था, अगर डाउन ट्रेंड की आप बात करोगे, डाउन ट्रेंड की प्राइस लोअर लोस कंटिन्यू जा रहा है तो यहाँ पर हाइस का ब्रेक होना बहुत ज़रूरी है, और ये चीज़ आपने यहाँ पर देख ली। ठीक है, ये स्ट्रेटजी नहीं है, बेसिक प्राइस एक्शन जो मैंने आपको एक्सप्लेन किया था वो है। अब इस जगह पे देखिए, बुलिश मार्केट है, ठीक है, ये एक हाई पॉइंट है और ये एक लो पॉइंट है। आप ध्यान दीजिएगा प्राइस कहाँ से रिवर्स हुआ और क्या करके रिवर्स हुआ। यहाँ पर स्टॉप लॉस मार के रिवर्स हुआ। यहाँ पे जितने ब्रेक आउट ट्रेडर्स हैं सबको लपेट के ट्रेड रिवर्स हुआ। तो यही वो सबसे बढ़िया प्लेस होता है जहाँ से हम रिवर्सल्स आइडेंटिफाई करें। इसको थोड़ा और अच्छी तरीके से समझते हैं, ठीक है। बाजार में ये एक ट्रेंड आया, ठीक है, और इसके बाद यहाँ पर एक करेक्शन आया और उसके बाद प्राइस इस तरीके से ट्रेड कर रहा है, ठीक है। ध्यान देते रहिएगा। अब यहाँ पर लोग गलती क्या करते हैं ना, जब भी ये इस तरह का मारता है ना तो वो Intraday में ट्रेड कर रहे होते हैं। मोस्टली क्या करते हैं सब लोग Intraday ट्रेड करते हैं, तो वो सोचते हैं कि ये जो है ना ब्रेकआउट हो गया प्रीवियस स्विंग लो का, वो इसको भूल जाते हैं। ये क्या है, ये है चच्चा बांस, है ना। बांस मतलब रियल ट्रेंड, रियल सेंटीमेंट। इसको हमेशा याद रखना। प्रीवियस वीडियो में भी मैंने इसी पे फोकस किया। और उसके बाद जब प्राइस रिवर्सल हो जाता है तो लोग कहते हैं मुझे लॉस हो गया, मैं क्या करूं, मुझे तो लॉस हो गया। लेकिन अगर आप ध्यान दें तो कॉन्सेप्ट जो था डबल बॉटम का वो हमेशा कुछ इसी तरीके का था, ठीक है, कुछ इसी तरीके का कॉन्सेप्ट था। अगर प्राइस बार-बार एक लेवल से रिजेक्ट हो रहा है तो उन्नीस बीस होता है ना यार, उन्नीस बीस होता है कि नहीं होता है। आप लोग क्या करते हो कि नहीं एग्जैक्ट दस रुपया बोला तो दस रुपया होना चाहिए, नौ रुपया पंचानवे पैसा नहीं होना चाहिए। और इस पाँच पैसे में ही ऑपरेटर आपको मारता है, ये ध्यान दीजिएगा। अक्सर ब्रेकआउट ट्रेडर को वहीं पे बजाया जाता है, धो धो के बजाया जाता है। चलिए इसको एक और तरीके से समझते हैं, चार्ट को समझते हैं, ठीक है। ये ध्यान दीजिएगा लो, ठीक है, ये लो ध्यान दीजिएगा, ये लो ध्यान दीजिएगा और ये लो ध्यान दीजिएगा। आप इसको यहाँ से ड्रॉ कर लीजिए, ठीक है। आपको कुछ पता चला, ये एक रेंज है साहब, ठीक है। ये ब्रेकआउट जो आप कल देख रहे थे ये ब्रेकआउट नहीं था, ये एक रेंज है और यहाँ से रिवर्सल आया, प्राइस यहाँ से मूव कर गया। यही इंपॉर्टेंस है डबल बॉटम की, ठीक है। डबल बॉटम में दो चीज़ें होंगी, किसी भी एक इंपॉर्टेंट लेवल पर या तो वो ब्रेक करेगा या वहाँ से प्राइस रिवर्स हो जाएगा। कभी भी अगर आपके पास ट्रेंड है बुलिश, ठीक है, अगर आपका बुलिश ट्रेंड है, समझ रहे ना, और आपको इस तरह का पैटर्न देखने को मिलता है, इस तरह का पैटर्न और डबल बॉटम बन रहा है, ठीक है, करेक्शन में डबल बॉटम बन रहा है, तो आपको हमेशा हाई प्रोबेबिलिटी ट्रेड ही पकड़नी चाहिए। इस जगह पर आपको ध्यान देना चाहिए। कभी भी ब्रेकआउट हो आप शांति के साथ बैठें, उसके बाद देखें कि कोई एक बुलिश कैंडल बन रही है। अगर बुलिश कैंडल बनती है उसका हाई मार्क करें, ठीक है, प्रीवियस कैंडल का लो मार्क करें जिसने ब्रेकडाउन दिया हो, इसके ऊपर बाइक एंट्री मारे, ये स्टॉप लॉस लें, one is equal to two, one is equal to three, one is equal to four, one is equal to five आप टारगेट कर लीजिए, मिल जाएगा आपको, मोस्ट ऑफ टाइम मिलेगा। लेकिन कब? जब आपका जो ट्रेड होगा वो ट्रेंड के साथ होगा तब मिलेगा। अगर आपका ट्रेंड बुलिश है और आप डबल बॉटम से रिवर्सल प्ले करते हैं, आपको 70 टू 80% का Success Rate मिलेगा और with one is equal to minimum two R R होगा जिसका, तो ये आपको profitable होगा। ये मैं आपको यहाँ पर समझा रहा हूँ, लेकिन अगर आप ध्यान दें तो Nifty में ऐसे पचासों जगह हैं जहां पर मैं आपको ये चीज़ एक्सप्लेन कर सकता हूं। ध्यान दीजिए, इसको करते हैं तीन थ्री आवर का ले लेते हैं जिससे कि हमें पूरा ट्रेंड देगा। मार्केट क्या है, डाउन साइड है, राइट ना। उसके बाद क्या हुआ, डबल टॉप, अभी डबल बॉटम एक्सप्लेन किया, ये डबल टॉप, प्राइस वहां से गया, गिर गया, फिर से ऊपर गया, फिर गिर गया, फिर क्या बनाया, डबल टॉप, फिर नीचे गया, फिर ऊपर आया, एक हाई बनाया, लो बनाया, फिर से हाई बनाया, क्या हुआ, फिर से गिर गया। आप ध्यान देते जाइए, हाई ब्रेक नहीं हो रहा है, इसका कंटिन्यू हाई ब्रेक नहीं हो रहा है। लो बनाया, हाई बनाया, फिर से एक लो, फिर एक हाई, फिर एक प्रीवियस लो टेस्ट नहीं किया, एक छोटा सा लो बनाया, फिर से एक हाई बनाया और फिर से क्या हुआ, गिर गया। समझ रहे ना, लो बनाया, फिर एक हाई बनाया, छोटे छोटे लोज बना रहा है और ये हाई, यहाँ पे डबल टॉप नहीं है, लेकिन अगर देखें तो ट्रेंड रिवर्सल भी नहीं है और यहाँ से प्राइस गिर गया, यहाँ पे डबल टॉप बिल्कुल नहीं है। अब ध्यान दीजिएगा, फिर से एक हाई बना, लो बना, फिर एक हाई बना और फिर क्या हुआ, प्राइस फिर से गिर गया। ध्यान देते रहिएगा। उसके बाद क्या हुआ, ये हाई बना, ये हाई बना, ठीक है, और लोज यहाँ पर लगना बंद हो गया। ध्यान दीजिएगा तो यहाँ पर डबल बॉटम भी बना, डबल टॉप भी बना, ये एक बेस बना, ठीक है, जहां से प्राइस लोज भी मारना बंद कर देता, हाइज भी मारना बंद कर देता, वहां से ट्रेंड रिवर्सल होता है, ठीक है। ये टॉपिक में नहीं है, ये स्ट्रेटजी नहीं है। स्ट्रेटजी हमारी ये है कि हम ट्रेंड को फॉलो करें। अगर continue price down lower lows मार रहा है तो अगर वो हाई लगाता है और फिर से एक छोटा सा लो लगा के फिर से उस हाई को टेस्ट करता है, तो हमें सिर्फ ये देखना है कि कब प्रीवियस लो टेस्ट हो, वो टूटा, हमने शॉर्ट मारा, प्रीवियस हाई क्या है, स्टॉप लॉस, बम, ऐसे ही चलेगा, समझे ना। यही है कि आप ट्रेंड को आइडेंटिफाई करें, फिर आपके डबल टॉप और डबल बॉटम बहुत खूबसूरत काम करेंगे। अगर आप ट्रेंड को आइडेंटिफाई नहीं करेंगे, ये चीज़ें नहीं काम करेंगी। अब थोड़ा सा इसको अलाइन कर देते हैं, ठीक है, सेम चीज़।
लो लो लो। क्या हुआ फ्राइडे को? अभी समझ में आ रहा है फ्राइडे के वो आपके साथ क्या किया गया? आप कहेंगे टेक्निकल चीज़ें काम नहीं करती। साहब टेक्निकल चीज़ें काम करती हैं, एज इट इज़ काम करती हैं। आप समझिए तो डबल टॉप और डबल बॉटम की बहुत इंपॉर्टेंस है। चलो ये ट्रेंड की बात हो गई, इससे अलग भी बता देता हूँ यार, ट्रेंड हटा दो, ऐसे भी देख लो। सबसे पहले हम बात करेंगे थर्सडे के दिन। थर्सडे के दिन मैंने आपसे क्या कहा था, ये डेटा यहाँ से हटा देते हैं, ठीक है, जिससे कि आप कंफ्यूज ना हो। अब बात करते हैं थर्सडे के दिन मैंने आपसे क्या कहा था, प्राइस गैप अप खुल रहा है, अगर ये 17,680 के पास जाता है तो आपको क्या करना है, शॉर्ट करना है। हाई क्या लगा 17,684, फॉल किस तरह का आया, Intraday में भी वही चीज़ प्ले की है। क्या हुआ था कि Intraday में प्राइस लोअर लोज मार रहा था, तो यहाँ प्राइस इतनी जल्दी रिकवर नहीं करेगा जब तक एक अच्छा बेस आवरली टाइम फ्रेम में नहीं बनाएगा। आप चीज़ों को अलाइन करिए, ठीक है। तो Intraday भी तो इसी चीज़ पे प्ले की, और उसके बाद हमें ये भी मालूम है कि बुलिश मार्केट है, ठीक है, तो 580 बहुत सपोर्ट है, क्या यहाँ से नहीं घूम गया? तो यार अगर आप देखोगे तो ये ट्रेड भी डबल टॉप पर है, है ना, और ये ट्रेड भी डबल बॉटम पर है, ठीक है। थर्सडे के दिन कॉन्सेप्ट क्लियर हो रहा है ना, मैं क्या कह रहा हूँ, ठीक है। अगर नहीं हो रहा है तो उसको एक बार ज़रूर लिखिएगा, मैं एक बार फिर से समझाने की कोशिश करूँगा। अब ज़रा मुझे बताइए कि इस जगह पर क्या है, हाई है आपका, ये ट्रेंड है और ये करेक्शन है। अब आपको नहीं मालूम है कि ट्रेंड रिवर्सल्स कहाँ से होंगे। अगर कोई हाई ब्रेक हो जाएगा तो आपको ये छोटा सा ट्रेंड रिवर्स होते हुए दिखेगा, आपको लगेगा कि ये यहाँ से रिवर्स हो रहा है, नहीं, ये आपने एक्चुअल ट्रेंड को क्या करने जा रहा है, फॉलो करने जा रहा है, और यहाँ से एक अच्छा मूव मिलेगा, ठीक है। आपको बस इस जगह पर ध्यान देना होगा, क्या ये फिर से डबल टॉप तो नहीं बनाता है। उस जगह पर अगर आपको Intraday में रिवर्सल मिले बहुत अच्छा शॉर्ट मिलेगा, और फिर उसके बाद प्राइस अगर इस तरीके से कर कर फिर इस तरीके से लेकर और फिर ये आपका लो तोड़ेगा तो ये ट्रेंड आपका इनवैलिड हो जाएगा। प्राइस एक्शन के यही कॉन्सेप्ट हैं, बस समझना पड़ता है। और मैं कोशिश कर रहा हूँ कि मैं अलाइन करूँ, अगर अलाइन नहीं कर पाया तो कमेंट में ज़रूर लिखिएगा। आज की वीडियो को मैं यहीं पे क्लोज करता हूँ, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। थैंक यू, नमस्कार, धन्यवाद, जय हिंद।